परमबीर सिंग बोलतायत, आपण थेट ऐकूयात.
चिट्ठी नहीं लिखी, लेकिन पहले अपने उच्च अधिकारियों को उसकी जानकारी दी, मुख्यमंत्री या बाकी लोगों की जानकारी दी।
तो मैंने ये चिट्ठी लिखी थी अप्रैल 2021 में, जहाँ तक मुझे ध्यान आता है, और ये अनिल देशमुख साहब ने इस प्रकार की धीरे-धीरे कोविड के बाद और कोविड के दौरान उनकी इस प्रकार की जो डिमांड्स थी, जो इस प्रकार के उनके सुपुत्र इस रैकेट में शामिल हो चुके थे, उनके एजेंट शामिल हो चुके, धीरे-धीरे सुनने को आ रहा था। फिर ऑफिसर्स को बुलाकर उनसे डायरेक्ट डिमांड की गई। ऑफिसर्स ने मुझसे शेयर किया, मेरे कानों पे डायरेक्ट बात भी आ रही थी। अनिल देशमुख साहब भी बात-बात में कभी बोल दिया करते थे, उनका टारगेट है बड़ा, पार्टी की तरफ से उनको डिमांड है, वो पूरी करनी पड़ती है, उनके ऊपर प्रेशर है। तो इस प्रकार की बातें हो रही थी और मैंने ये बातें जब मुझे नोटिस में आई कि इस प्रकार से ऑफिसर से एक्सटॉर्शन की जा रही है, ट्रांसफर में इस प्रकार का एक रैकेट चल रहा है पैसे के डिमांड का, तो और धंधों से भी वसूली की जा रही है, तो मैंने ये बात तुरंत जाके उस समय ऑनरेबल सीएम श्री उद्धव ठाकरे, एनसीपी के अध्यक्ष श्री शरद पवार, कुछ वरिष्ठ मंत्री जैसे जयंत पाटिल साहब और लोगों के मैंने नोटिस में लाई थी। और एक बार नहीं, एक से ज़्यादा बार मिला था मैं। एंड वो, अ, उनके घर का रिकॉर्ड, उनके, अ, जो सिक्योरिटी जो मेंटेन करती है उसमें भी चेक किया जा सकता है कि मैं, अ, उस समय वो फरवरी मार्च के महीने में इन लोगों से मैं जाके अकेला जाके, ऐसा नहीं कि किसी मीटिंग के लिए बुलाया गया हो, अकेला जाके मिला और मैंने इनके, अ, इनके नोटिस में लाया था कि किस प्रकार की मैल प्रैक्टिसेस चल रही हैं। और मेरा जो पत्र है उसमें भी मैंने लिखा है ऑनरेबल सीएम साहब को, जो अप्रैल 2021 में लेटर लिखा था कि इस प्रकार की मैल प्रैक्टिसेस मैं पहले भी आपके नोटिस में लाया था, लेकिन उसकी तरफ आपने कोई ध्यान नहीं दिया था, उस पर कोई कार्रवाई नहीं की थी, इसीलिए मुझे मेरी साइड रखने के लिए ये पत्र ऑनरेबल सीएम साहब को, जो मैंने ऑनरेबल गवर्नर साहब को भी भेजा था, बाकी जो लोगों को भी भेजा था, मुझे लिखना पड़ा।
तो कभी कोई कार्रवाई हुई नहीं आपकी शिकायतों जो आपने उच्च अधिकारियों को की उस समय तत्काल सरकार में और पार्टी में जो लोग थे, कभी कोई कार्रवाई हुई नहीं या कुछ ऐसा हुआ जो कार्रवाई होती आपको लगा कि कार्रवाई हो रही है पर इफेक्टिव नहीं हुई?
नहीं, बिल्कुल उनको इस कार्रवाई करने में उनके, मेरे को उनकी बातों से ऐसा लगा ये उनकी जानकारी में था और उनको कार्रवाई करने में कोई इंटरेस्ट ही नहीं था, उन्होंने इस बात को अनसुना कर दिया। तो मतलब मुझे, मेरे पास और क्या फिर रह गया था, उनकी मैल प्रैक्टिसेस को सामने लाने का तरीका यही था कि मैं पहले ऑनरेबल सीएम साहब के नोटिस में लाऊं और उस पर भी जब मुझे कुछ, अ, रिस्पांस नहीं मिला तो मैंने न्यायालय के दरवाजे मैंने खटखटाए, मैं ऑनरेबल हाई कोर्ट गया, उसके ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करा और ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इसमें एक पीई ऑर्डर की सीबीआई द्वारा और उसमें जो मेरे आरोप थे वो सच्चे पाए गए। उसके बाद गुना दाखिल हुआ, अनिल देशमुख साहब अरेस्ट हुए, सीबीआई ने अरेस्ट किया, ईडी ने अरेस्ट किया, केस चार्जशीट हुआ और अब वो ट्रायल फेस करने वाले हैं। एविडेंस उनकी सामने जो चार्जशीट में है, इट्स अ पब्लिक डॉक्यूमेंट, सभी के लिए देखने के लिए उपलब्ध है कि किस प्रकार की एविडेंस उनके सामने उनकी मैल प्रैक्टिसेस के बारे में सामने आई। लेकिन मैं कह रहा हूं कि जो मेरे आरोप थे वो तो मेरे सिर्फ मुंबई तक लिमिटेड थे। उनका मुंबई का टारगेट ही उनका 100 करोड़ था, बाकी राज्य से उनका जो क्या टारगेट था वो भी अभी सामने नहीं आया। और कितने लोगों पे किस प्रकार का इन्होंने एक्सटॉर्शन किया, अत्याचार किया, अभी तो दस, दस बीस परसेंट ही सामने आया है। पूरे इनकी जो मैल प्रैक्टिस थी वो तो अभी तक सामने नहीं आई हैं मुझे लगता है। लेकिन अब थोड़े ऑफिसर्स जिन जो सफ़र हुए, जिनसे बहुत से लोगों से पैसा भी लिया गया फिर भी काम नहीं किया गया, वो बोलने लगे हैं। और अच्छी बात है, अगर इस प्रकार के लोग और भी सामने आएंगे तो पिक्चर अवश्य सामने आ जाएगी, पूरी पिक्चर क्या थी।
सर, आप जो आरोप लगा रहे हो और उनका कहना है कि सीबीआई ईडी दोनों के केसों में मेरिट्स नहीं है, ऐसा कोर्ट ने अपने ऑब्जर्वेशन में कहा है। और साथ ही साथ चांदीवाल कमीशन की जो रिपोर्ट है जिसमें वो क्लीन चिट होने की बात करते हैं, उसका भी वो हवाला देते हैं कि।
तर माजी पोलीस आयुक्त परमबीर सिंह यांनी पुन्हा एकदा अनिल देशमुख यांच्यावर आरोप केलेत. त्यांनी वसुली केली, त्यांच्या मुलाचा सुद्धा याच्यामध्ये सहभाग होता असा गंभीर आरोप त्यांनी केलाय. त्यांच्या पत्रकार परिषदेकडे आपलं लक्ष असेलच.